आखिरकार महागठबंधन का महामंथन खत्म हो गया और राजद सांसद मनोज झा ने सीट शेयरिंग को लेकर ऐलान कर दिया है। एक तरफ एनडीए का फॉर्मूला सत्रह सत्रह छह है, वहीं महागठबंधन का फॉर्मूला बीस नौ पाँच तीन तीन है। लेकिन खबर तो ये है कि आखिरकार ऐसा क्या हुआ कि महागठबंधन के VIP Mukesh Sahni बन गए। हाल ही में राजनीतिक पार्टी बनाने वाले राजनीति के नए चेहरे Mukesh Sahni को महागठबंधन में काफी VIP ट्रीटमेंट मिला। लिहाजा पहली बार चुनाव लड़ने वाली Mukesh Sahni की पार्टी Congress और वाम दल को पछाड़ते हुए महागठबंधन में अपनी मजबूत जगह बना ली। क्या तेजस्वी यादव के साथ रहने का Mukesh Sahni को फायदा हुआ? वहीं खबर तो ये भी है कि महागठबंधन की नाव बीच मझधार में मांझी की वजह से फंसी थी। एनडीए छोड़ने के बाद पूर्व सीएम जीतन राम मांझी महागठबंधन में शामिल हुए तो बिना शर्त के थे, लेकिन जैसे जैसे चुनाव नजदीक आते गया उन्होंने अपने पत्ते खोलने शुरू कर दिए। महागठबंधन में अपनी अहमियत राजद और Congress को दिखाते हुए उन सीटों की मांग कर डाली जहां पर कांग्रेसियों का गढ़ कहा जाता है। मांझी की यही डिमांड ने महागठबंधन को सोचने की स्थिति में लाकर खड़ा कर दिया था, जिस कारण सीटों के बंटवारे को लेकर उहापोह की स्थिति बनी हुई थी। आखिरकार जीतन राम मांझी की मांग के आगे Congress को झुकना पड़ा और औरंगाबाद गया सीट का बलिदान करना पड़ा। हकीकत तो यही है कि गया और औरंगाबाद पिछले चार दशक से Congress का गढ़ माना जाता रहा है। News4Nation की रिपोर्ट।